लेटेस्ट कबरे पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल को, दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटेस्ट कबरे सबसे पहले अगराद दिन पसीने में तर बतर हैं, मौसम इभा के अनुसार मानसून की रफ्तार में कुछ तेजी आई हैं, जिससे अगले सब्ता के मध्या तक प्री मानसून बारिश के आसार बनने लगे हैं उमस भरी गर्मी के चलते राजदानी लखनाउ समेत लगभग समुचे राज्य में साथ ताहिक अवकाश के दिन सडकों पर कप्रियों चैसा सननाटा पस्रा रहा सुबै पार्कों में भीर भाराम दिनों की अपेक्षा कुछ ज्यादा देखी गई हाला कि दिन चड़ने के साथ सडके और बाजार वीरान हो गए लोग बाग जरूरी काम से ही घर से बाहर निकले इद के मौके पर पिछले हफते गुलजार रहने वाला लखना उस्थित वाजे दली शाह प्राणी उद्यान की टिकट खिड की रविवार को दशकों की बाट जोहती नजर आई मौसम के तलक मिजाज के बीच बिजली की लुका छिपी भी चरम पर है AC और कूलर चलने से विद्यूत मांग में हुई बेतहाशा बढ़ोतरी ने स्थानिय गड़बडियों की आवरिती में खासा इजाफा किया है महानगरों में 24 घंटे निर्बाद विद्यूत आपूर्ती के सरकारी दावे को धता बताते हुए राज्ये के अधिसंखे शहरों में कई इलाके बिजली कटोती से बेहाल रहे हैं वहीं लोव वोल्टेज के समस्या ने विद्यूत उपकरणों के फुटने का खत्रा बढ़ा दिया है ग्रामीन इलाकों में हालात और धी विकट है भुजल स्तर के लगातार खेसकने से हजारों हैंड़ पंप बेकार हो गए है वहीं तालाब, पोखर और कुओं के सूखने से पीने के पानी की अभूत पूर्व समस्या है खेतों की प्यास बुजाने के लिए किसान इंदर देवता को खुश करने के लिए टोटकों का सहारा ले रहे है जून का महीना खत्म होने की कगार पर है जिससे किसानों को बारिश ना होने से बुआई का समय बढ़ने की चिंता सत्ताने लगी है मौसम मिभा के अनुसार अगले 48 घंटे में पूर्वी उत्तरप्रदेश के कुछ स्थानों पर धूल भरी आंदी और गरज चमक के साथ बूंदा बांदी का अनुमान है हाला कि पश्चिम और मद्य उत्तरप्रदेश के इका दुका स्थानों पर मौसम का मिजाज बदलने से लोगों को राहत मिलने के आसार है पिछले 24 घंटे में लखनव में अधिकतम तापमान 41.6 डिग्री सेलसियस रेकॉर्ड किया गया जो सामाने से 4 डिग्री अधिक था यहां न्यूंतम तापमान 39,8 डिग्री सेलसियस रहा बांदा में अधिक्तम तापमान 44.4 डिगरी जहां सी में 44.2 डिगरी और अली गड़ में 43.6 डिगरी सेलसियस रेकॉर्ड किया गया ताजनगरी आगरा 45 एक डिगरी तापमान के साथ खूब तपी इसके अलावा हमीरपुर में 44,2 डिगरी, उराई 42 डिगरी, हर्दोई 42.5 डिगरी, फतेहगर 43.7 डिगरी, कानपूर के चकेरी में 42 डिगरी, इलाहबाद 42.2 डिगरी और वारान असी में 42.6 डिगरी अधिक्तम तापमान दर्ज किया गया